नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप लोग सही सलामत होंगे। तो दोस्तों, आप फ़ोन पे का यूज़ तो बहुत सारे तरीकों से करते होंगे पैसा भेजने के लिए। पहला है स्कैनर, आप स्कैन करके किसी के पैसा भेज सकते हैं या किसी का मोबाइल नंबर डालकर उसका फ़ोन पे नंबर है तो उससे आप भेज सकते हैं। और तीसरा जो है उसका यूपीआई से आप उसका नाम सर्च करके भेज सकते हैं। और जो चौथा हम बताएंगे कि आप किसी भी व्यक्ति के खाते में पैसा कैसे भेज सकते हैं, क्योंकि दोस्तों हम साइबर चलाते हैं, बहुत लोग ऐसे आते हैं जो बोलते हैं कि हमारे किसी भी रिलेटिव को पैसा भेजना है खाते से, और वो अपने से भी आप खाते में पैसा भेज सकते हैं अपने फ़ोन पे के मदद से। तो चलिए देखते हैं कि आप फ़ोन पे से किसी भी व्यक्ति के खाते में पैसा कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं।
दोस्तों यहाँ पे अपना फ़ोन पे को ओपन कर लेना है। एक तो पहला आप स्कैनर से पैसा भेज सकते हैं, दूसरा अपना मोबाइल नंबर से भेज सकते हैं और वहाँ पे तीसरा है किसी के यूपीआई आईडी से भी भेज सकते हैं। तो हम यहाँ पे बता रहे हैं कि खाता से कैसे भेजेंगे। तो ये देखिए नीचे दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है टू बैंक लिखा हुआ है, इस पे आपको सिंपली क्लिक करना है। और यहाँ पे देखिए प्लस का सिंबल है, वहाँ पे आपको प्लस पे क्लिक कर देना। तो जैसे हमारा यहाँ पे स्टेट बैंक का है तो हम यहाँ पे स्टेट बैंक का खाता है तो यहाँ पे हम State Bank of India select कर ले रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको देख रहे नीचे देखने को लिख, लिख रहा है अकाउंट नंबर, तो आपको यहाँ पे जिन व्यक्ति को पैसा भेजना है वहाँ पे उसका खाता नंबर यहाँ पे डाल दीजिएगा। जैसे हमने खाता नंबर डाल दिया यहाँ पे दोस्तों आईएफएससी कोड नहीं रिक्वायर्ड करता है, ना किसी का नाम करता है। आपको यहाँ पे सिंपली आपका जो है खाता नंबर डाल देना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो उसका नाम बता देगा, जो अकाउंट होल्डर है उनका नाम बता देगा कि ये किसके नाम से है। और यहाँ पे आपका क्या है निक नेम कोई भी डाल देना है, डाल दिए और प्रोसीड पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप प्रोसीड पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे अगला इंटरफेस खुल के आपके सामने आ जाएगा। तो, तो यहाँ पे सिंपली दोस्तों आपको क्या करना है कि यहाँ पे अपना अमाउंट जो है डाल देना है और इस कौन सा बैंक से भेज रहे हो उस पर भी सिलेक्ट कर देना और पे पे यहाँ क्लिक कर देना और यहाँ पे अपना जो है कोड को डालकर यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक कीजिए आपका पेमेंट जो है सक्सेसफुल ले लेगा और यहाँ पे अभी प्रोसेसिंग में है। देखिए यहाँ पे हमारा जो पेमेंट जो है सक्सेसफुल हो गया है और यहाँ से आप उसके डिटेल्स भी पता कर सकते हैं कि आपका जो पैसा सही सलामत गया है कि नहीं गया है। और यहाँ पे एक मेन आपको टॉपिक बता दें कि दोस्तों अगर यहाँ पे कोई फंस जाता है या फेल लिख देता है तो आप कॉन्टैक्ट फ़ोन पे सपोर्ट पे, पे क्लिक करके आप पूरी जानकारी ले सकते हैं कि आपके वो खाते में पैसा सही सलामत गया है कि नहीं गया है, फंस गया है नहीं गया है, ये जानकारी आप रख सकते हैं हमेशा के लिए। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।